अब देखिए गवर्नमेंट एडवर्टीजमेंट्स को रेगुलेट करने के लिए 2015 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेट किया था for constituting committee on content regulation in government advertisements और हाल ही में 4 सितंबर को इस कमेटी की नाइनटीन्थ मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग के चेयरपर्सन श्री ओम प्रकाश रावत थे, जो कि former chief election commissioner of India थे। साथ ही साथ दो और मेंबर्स ने इसको अटेंड किया था। एक श्री रमेश नारायण, जो कि Asian Federation of Advertising Associations के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, और साथ ही साथ श्री अशोक कुमार टंडन, जो कि प्रसार भारती बोर्ड के पार्ट टाइम मेंबर रह चुके हैं। अब देखिए, ये सब जो डायरेक्शंस हैं, ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 13 मई 2015 को दिए थे और इसी के परसुएंस में 6 अप्रैल 2016 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने तीन मेंबर्स की कमेटी बनाई थी। यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से उन एडवर्टीजमेंट्स को रेगुलेट करना ज़रूरी है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड होते हैं। साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी कहा था कि ऐसे गवर्नमेंट फंडेड एडवर्टीजमेंट्स गवर्नमेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल ऑब्लिगेशन से जुड़े होने चाहिए और या तो सिटीजन्स के राइट्स और एंटाइटलमेंट्स को बताने के लिए ज़रूरी होने चाहिए। कुल मिला के ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि ऐसे government funded advertisements ruling party के पॉलिटिकल इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए नहीं होने चाहिए और जो भी एड कैंपेन्स गवर्नमेंट के द्वारा अंडरटेक किए जा रहे हैं, वो एफिशिएंट और कॉस्ट इफ़ेक्टिव होने चाहिए। मतलब ये नहीं कि आप किसी योजना को इम्प्लीमेंट करने की बजाय उसके एडवर्टीजमेंट्स में ही सारा पैसा खर्च करते चले जा रहे हैं। इसके साथ साथ ऐसे एडवर्टीजमेंट्स को लीगल रिक्वायरमेंट और फाइनेंशियल रेगुलेशंस को ध्यान में रखते हुए बनाना चाहिए। सवाल ये बनता है कि फिर ये कमेटी क्यों बनाई गई थी? देखिए, कमेटी के पास पावर है कि वो जनरल पब्लिक से कंप्लेंट्स रिसीव कर सके in regards to any government advertisements जो कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस को वॉयलेट करते हैं और इस कंप्लेन को फ़ाइल करने के लिए कमेटी को उसके एड्रेस पे एक लेटर लिख के बताया जा सकता है। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के हिसाब से ये जो कंटेंट रेगुलेशन की कमेटी है, ये सिर्फ़ सेंट्रल लेवल पे नहीं, बल्कि हर एक स्टेट में होनी चाहिए। और ये उस स्टेट गवर्नमेंट का दायित्व है कि वो तीन मेंबर्स की कमेटी बनाए। अब देखिए, चार सितंबर की मीटिंग में इस बात का भी संज्ञान लिया गया कि अभी तक सिर्फ़ चार स्टेट्स ने ऐसी कमेटी बनाई है, जो कि हैं कर्नाटक, गोवा, मिजोरम और नागालैंड। इस चीज़ का संज्ञान लेते हुए कमेटी ने कहा कि विदाउट एनी रीजन जो स्टेट गवर्नमेंट्स डीले कर रही हैं, इनको contempt of honourable supreme court माना जा सकता है। इसके अलावा कुछ स्टेट्स ने तो कमेटी के नोटिस का रिप्लाई तक नहीं दिया है।
जो कि कमेटी ने in pursuance of complaint received भेजा था स्टेट गवर्नमेंट्स को। मतलब स्टेट गवर्नमेंट्स यहाँ पर ये कर रही हैं कि अपने यहाँ तो कमेटी बना ही नहीं रही हैं और साथ ही साथ जो सेंट्रल लेवल की कमेटी है, अगर वो किसी कंप्लेंट के रिगार्डिंग उनको नोटिस भेजती है तो उसका भी ये लोग रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। हाउएवर कमेटी ने यहाँ पर प्रिवेलिंग कोविड 19 सिचुएशन का संज्ञान लेते हुए ये कहा कि स्टेट्स को हम और ज़्यादा टाइम दे देंगे for furnishing their replies to notices. साथ ही साथ कमेटी ने यह भी कहा कि अगर इसी तरीके से नॉन कंप्लायंस चलता रहा कमेटी के ऑर्डर्स का, तो committee will be compelled to put an embargo on issue of further advertisements. यानी कि जिन लोगों ने कमेटी की नोटिस का रिप्लाई नहीं किया है उनके ऊपर बैन लगाया जा सकता है from issuing any further advertisements. अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा कि the committee has the power to summon concerned officials of government agencies. मतलब कि ये एक तरीके से कमेटी की जुडिशियल पावर में आता है। अब कमेटी की जुडिशियल पावर्स की बात करें तो सबसे पहले वो कंप्लेंट्स रिसीव कर सकता है और उनको एडजुडिकेट कर सकता है। सेकेंडली, कमेटी नोटिसेस भेज सकती है और थर्डली, कमेटी के पास समनिंग पावर है और lastly they can put an embargo in case of non compliance. तो इन सारी चीजों को आप ध्यान रखिएगा।